prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
Firoj Hashmi, आप देख रहे हैं prahar times. इस वक्त मैं Kalwa के कोनपाड़ा इलाके में हूँ। ये मेरे पीछे आप देख सकते हैं, ये वही ऑफिस है जो पिछले कुछ महीनों पहले जो है इसे जो है टी एम सी द्वारा तोड़वा दिया गया था। यानी यह ऑफिस, महिला मंडल की ऑफिस जो है वो राजनीतिक शिकार हो गई थी। अब यह ऑफिस बनकर तैयार हो गई है। आप देख सकते हैं जो है जिस तरह से पिछले दिनों जो है यहाँ पर जो कुछ महीने पहले जो है राजनीतिक शिकार हुई यह कार्यालय, और फिर जो है अब इसे बनाया गया है। ये महिला मंडल का कार्यालय है जो यहाँ पर हेमा मैडम और जो है एक माई करके दो जो है जो कार्यकर्ता है उन लोगों ने ठान रखी थी, मान रखी थी कि ये कार्यालय बनाकर ही रहेंगे, ये कार्यालय हाथ में लेकर ही रहेंगे। तो बहरहाल ये आप देख सकते हैं, ये तस्वीरें हैं, ये जो है इस ऑफिस की, जिस तरह से हमने पहले आपको दिखाया था जो टूट चुकी थी, लेकिन अब ये कार्यालय बन चुका है। खड़ा हूं यहाँ पर, आप देख सकते हैं ये ये सब उस वक्त एक भी चीज यहाँ पर नहीं था। हालांकि ये महिलाएं ठान रखी थी, मान रखी थी कि ये कार्यालय बनाकर रहेंगे, कार्यालय हमारे ही हाथ में रहेगा, हमारे ही अंडर में रहेगा। तो बहरहाल हम जो है आज बात करते हैं, ये दो महिला है जो है Kalwa के कोनपाड़ा इलाके के, जो काफी जो है जद्दोजहद करने के बाद जो है ये कार्यालय अब बनकर तैयार हुआ, जिस जिसका जो है गोपाल लांडगे साहब के हाथों से आज उद्घाटन किया गया। हेमा मैडम, सबसे पहले तो आप बताइए जो है काफी आपने जो है जद्दोजहद की, काफी प्रयास की, उसके बाद ये आज कार्यालय आपका बनकर तैयार हुआ और आज इसका गोपाल लांडगे के तरफ से जो है उनके हाथों से ये ऑफिस की उद्घाटन हुई, क्या कहेंगे आप?
मैं माननीय गोपाल लांडगे साहब को कोटि कोटि धन्यवाद देती हूँ कि आज इतने जनसंख्या में आज जो आए हमारे ऑफिस का हाँ ओपनिंग था और माननीय खसदार साहब ने गए और मिले और मिलने के बाद वो एक ही सवाल किए कि आप जाओ, मैं बना के आपका ऑफिस देंगे। तो खसदार साहब ने हमारे बातों से संपर्क थे, मेरे बातों को लिए और उन्हें हमारे ऑफिस बना के दिए। तो मैं उनको धन्यवाद देना चाहती हूँ।
ये ऑफिस किसके तरफ से बनाया गया? जिस तरह से टूट गया था ये ऑफिस और फिर जो है आप लोग जो है काफी प्रयास कर रहे थे, अब जो है ये ऑफिस जो बनकर तैयार हुई है, ये किसके मतलब प्रयासों से, किसके वजह से ये ऑफिस बनकर तैयार हुई है?
माननीय खस डॉक्टर खसदार श्रीकांत शिंदे साहब से, उनके माध्यम से ये महिला मंडल ऑफिस तैयार हुआ और खर्चा भी माननीय डॉक्टर श्रीकांत शिंदे ने दिए थे। मैं उनको कोटि कोटि।
तो आज वो जो है खुद इस ऑफिस की उद्घाटन करने आने वाले थे महिला मंडल की, तो वो आए नहीं, क्या वजह रही है?
आज कुछ उनको ऐसा कुछ समस्या था कि वो वहाँ पे चले गए और बोले कि हम आएंगे, चाहे दो बजे आए चाहे तीन बजे आए, लेकिन आज वो आएंगे। हम लोग उनके नेतृत्व में बैठे हैं, इंतजार में बैठे हैं, क्यों कि आज हम लोग को इतना भारी जनसंख्या में माननीय डॉक्टर श्रीकांत शिंदे साहब ने नहीं देखे, तो हम लोग को भी थोड़ा तकलीफ हुआ कि आज जो ऑफिस बना है उन्हीं को माध्यम से बना है, वही ने बनाए, आज वो नहीं दिख रहे हैं, तो हमको भी थोड़ा दिल पे मुझे भी महसूस हुआ है।
जिस तरह से जो है ऑफिस बनने का कोई ऐसा अंदेशा नहीं दिख रहा था और यह ऑफिस जो है बन गई, अब जो है आप किस तरह से खुशी जाहिर कर रहे हैं, क्योंकि महिला मंडल की ऑफिस थी और उस वक्त जो है कुछ और जो है मतलब राजनीतिक शिकार का मामला था, चल रहा था, लेकिन आज आप फिर जो है शिवसेना का जो है यहाँ पर बैनर लगा हुआ है, तो क्या कहेंगे आप?
खुशी तो आज इतनी है, इतनी खुशियां हैं कि पूछो मत कि हम लोग कितने खुश हैं।
विरोधी पार्टी अभी भी निशाना साध रही है इस ऑफिस को लेकर।
हाँ, अभी भी निशाना टारगेट बना रही है कि एक महीना में तोड़ देंगे, दो महीना में तोड़ देंगे, हाँ नहीं चलने देंगे।
हाँ,
और जास्ते मेरा टारगेट ये लोग ने बनाए हैं विरोधी पार्टी वाले ने कि कभी कहीं पर भी हमारे लिए निशाना लोग बना करके खड़े हैं। तो माननीय हम यही कहेंगे डॉक्टर श्रीकांत शिंदे साहब से, आप जरा महिलाओं पे और कार्यकर्ते पे अपने ध्यान दीजिए।
मतलब अभी भी आपको अंदेशा है कि ये ऑफिस टूट सकती है, विरोधी लोग आपके पीछे लगे हुए हैं।
विरोधी तो लगे हैं, लेकिन हमारा जो माननीय डॉक्टर श्रीकांत शिंदे खसदार साहब ने इतना हमारे शिवसेना में ताकत है कि सब उनके नीचे हैं। हम उम्मीद तो नहीं रखते हैं कि हमारा ऑफिस टूट जाएगा, धमकाने से हम डरते नहीं हैं। और वो माननीय डॉक्टर डॉक्टर श्रीकांत शिंदे साहब ने देखेंगे ये ऑफिस का, वो उन्हीं के माध्यम से बना है, वही ने बना के दिए हैं। और हम लोग इतने जनसंख्या में शिवसेना पर को पूरे महिला मंडल हम लोग सब एकजुट हैं और सब एक साथ में कुछ भी होगा हम लोग एक साथ में मिलके करेंगे।
चलिए, बड़ी खुशी की बात है कि आपकी जो कार्यालय टूटी थी और वो बन गई और उसी जगह पे आज फिर हम लोग सब एक साथ खड़े हैं। लेकिन इस इलाके में जो है जैसा कि बताया जाता है कि काफ़ी दबंगई है, काफ़ी दादागिरी है। पिछली बार भी आपने मेरे खबर में कहा था और अभी भी स्टेज पे कहा जा रहा था कि यहाँ पे दबंगई है, तो आप लोग महिला मंडल किस तरह से जो है यहाँ पर काम करेंगे कि यहाँ के जो दबंग हैं, जो दबंगई करते हैं, जो गुंडे टाइप के हैं, वो किस तरह से पीछे हटेंगे, उनको किस तरह से सबक आप लोग सिखाएंगे?
जो यहाँ पौनपाड़ा भास्कर नगर, कोई पौनपाड़ा से जाता है भास्कर नगर में गुंडागिर्दी करने, पौनपाड़ा भास्कर नगर से पौनपाड़ा करते हैं, लेकिन हम लोग ये सोचते हैं कि ये गुंडागर्दी हम लोग खत्म करके रहेंगे, चाहे इसके लिए आंदोलन करना पड़े। और यहाँ पर जितने ये दादागिरी चलती है और गुंडागिरी चलती है, इसको हम लोग मिलके महिला मंडल जो हम लोग कार्यालय है, महिला मंडल संगठन है, सब लोग एकजुट हो करके इस गुंडागर्दी को खत्म करना चाहते हैं।
हेमा मैडम, जिस तरह से देखा गया कि उसमें तीन तिगाड़ा काम बिगाड़ा, मतलब तीन आप लोग महिलाएं थी और उसमें से जो है अब दो ही बची हैं और दोनों लोग जो है जिस तरह से ठान लिए थे, मान लिए थे कि हाँ ये कार्यालय महिला मंडल का बन के रहेगा, हमारे हाथ में रहेगा, हमारे कब्जे में रहेगा, हम लोग जो है इस कार्यालय को ही चलाएंगे महिला मंडल के नाम से। तो बहरहाल आज कार्यालय बन चुका है। आप
बहुत खुश, खूपच खुश आहोत आम्ही. आणि याचं कारण मेन म्हणजे फक्त खासदार साहेब आहेत जास्तीत जास्त करून. आणि आज आमची इच्छा होती की ते आले असते इकडे तर खूपच बरं झालं असतं. आणखीन मला तर एवढंच म्हणायचं आहे आता या सर्व गोष्टींमधून खूप राजकारण तर माणसांबरोबर कोणी करू नये. जे झालं यापूर्वी जे झालं ते सर्वांनी संपवून सगळ्यांनी चांगल्या विचाराने राहावं. आज आमची जी इच्छा होती, आम्ही विचार नव्हता केला की हे ऑफिस आमचं पुन्हा उभं राहील, कसं राहील, किती आम्हाला त्याच्याशी झुंज द्यावी लागेल. पण आम्ही खासदार साहेबांकडे गेलो, त्यांनी आम्हाला एकही शब्द काही न विचारता काय करायचं आहे विचारलं एवढंच. आम्ही म्हटलं आम्हाला जे आमचं ऑफिस आहे ते आम्हाला पुन्हा उभं राहिलं पाहिजे. ठीक आहे म्हणाले, तुम्ही काही टेन्शन करू नका, तुम्ही तुमच्या कामाला सुरुवात करा. त्या दिवसापासून आम्ही दुसऱ्या दिवसापासून जे आम्ही कामाला सुरुवात केली आणि त्यांच्या सपोर्टाने आम्ही दुसरा कुठलाही न विचार करता, काही न विचार करता आमची ही जी इच्छा होती ती आम्ही पूर्ण करून घेतली. सेनेचं काम आम्ही जसं पहिलं करत होतो तसंही पुन्हा चालू करू आणि जास्तीत जास्त संख्येने शिवसेनेमध्ये सर्वांना एकत्रित राहण्याचा, आणि जरी आज युती जरी असेल तरी आमचं त्यांच्याशी कोणाशी काही वैर नाही, आम्ही सगळ्यांची समभावाने राहू.
तो देखिए जिस तरह से ये महिला जो है पिछले दिनों डटे हुए थे और आज इनका कार्यालय बन गया, काफ़ी खुश हैं ये लोग जो है। आप इस तरफ देख सकते हैं यहाँ पर अभी आ, किस तरह से महिलाएं डटी हुई हैं, अभी भी लोग यहाँ पर जो है जमे हुए हैं और इस एक जो है जो कार्यालय जो कभी न बनने वाला संकेत था, लोग जो है आस लगा रहे थे, लोग बता रहे थे कि कार्यालय नहीं बन सकता। बहरहाल खासदार श्रीकांत शिंदे जी ने जो है इस कार्यालय को बनवाया। और लेकिन एक सवाल और मैं आप लोगों से करूंगा कि जब जिस वक्त ये महिला मंडल टूटा था उस वक्त जो है उसमें एक मुद्दा था कि जो है आप किसी भी पार्टी का बैनर नहीं लगा सकते हैं और ये महिला मंडल तो महिला मंडल ही रहेगा। लेकिन आज जो है यहाँ पर कई चेहरे हैं जिनके फोटो लगे हुए हैं, ऐसा क्यों?
ह्या आम्ही जो विचार करत होतो की हे महिला मंडळतर्फे राहील म्हणून किंवा आमच्या स्वतःच्या मैजाने राहावं म्हणून, पण तसं आम्हाला कोण काही करून देत नव्हतं. त्यामुळे आम्हाला काही नाही काहीतरी विचार करून खासदार साहेबांकडे जावं लागलं आणि खासदार साहेबांचा सपोर्ट घ्यावा लागला आणि त्यामुळे हे आमचं ऑफिस उभं राहिलं.
तो अभी इसका नाम क्या रखा गया है?
ओम शांति महिला संगठन कार्यालय।
ओम शांति महिला संगठन कार्यालय। लेकिन इसमें जो है और भी मतलब चेहरे जो हम आपको बता रहे हैं कि इसमें चेहरे कई हैं जो है, तो ये राजनीतिक मतलब आप लोगों ने शिकार तो नहीं हुए? उस टाइम आप लोग महिला मंडल चला रहे थे, महिला मंडल का नाम था। अब यहाँ पर जो है कई ऐसे चेहरों का जो है यहाँ पे दिखा दिख रहा है।
जो पहले के चेहरे दिख रहे थे वो पार्टी अलग थी और अभी की जो पार्टी है वो शिवसेना पार्टी है। वो जो पहले पार्टी थी उन्हें भी हम लोग वैसे ही सपोर्ट करते थे जैसे अभी शिवसेना में कर रहे थे, लेकिन उनकी जो गलती है वो जो उन्होंने की, आज उसी का नतीजा ये है जो हम शिवसेना में आ गए, बस जो पहले थे उसे पे आ गए।
महिला हेमा मैडम, आप क्या कहेंगे उस टाइम जिस टाइम इस इसका इस ऑफिस का विवाद चल रहा था, यानी तीन महिलाओं में विवाद चल रहा था, एक एन सी पी में थे आप लोग जो है, आप किस में थे?
शिवसेना में।
आप
राष्ट्रवादी में थोड़ा मतलब पहले शिवसेना में थी, लेकिन ये ऑफिस के वजह से मैं राष्ट्रवादी में गई थी। जो मिलिंद पाटिल थे उन्होंने थोड़ा सा सपोर्ट किया।
आप आप शिवसेना में दोनों लोग हैं और वो जो है जो दूसरे थे वो एन सी पी में है। तो इस कारण से मतलब जो है यहाँ पर बैनरबाजी के चक्कर में और ऑफिस को हथियाने के चक्कर में यहाँ पर जो है अलग अलग कुछ चीज़ें खुलने वाले थे, खोलने का प्रयास किया जा रहा था। उस विषय पर जो है आप लोग जो है खूंटा गाड़ कर बैठे थे कि नहीं ये महिला मंडल है तो महिला मंडल ही रहेगा। ऐसा क्यों जो है मतलब अब जो है यहाँ पर महिला मंडल का तो है लेकिन कई चेहरे राजनीतिक चेहरे हैं अब।
महिला मंडल ही ऑफिस है, लेकिन ये महिला मंडल ही कार्यालय है। लेकिन हम लोग आज जो माननीय डॉक्टर श्रीकांत शिंदे साहब ने अब जो बना के दिए, तो हम उनका चेहरा नहीं लगाएंगे तब किसका लगाएंगे?
हमको वो इतना सम्मान दिए, हमारे समाज में जीने का मौका दिए, तो हम उनका नहीं चेहरा दिखाएंगे तो किसका दिखाएंगे? हमको तो उनका ही दिखाना है। हम उसी पार्टी में आप भी हैं और दस साल पहले भी थे।
यहाँ पे इस इलाके में क्या क्या समस्याएं हैं?
इस इलाके में तो जान लीजिए पानी और गली गटर तीन चीज का बहुत तकलीफ है। और ये मैं
अब ऑफिस तो बन गई है, उद्घाटन भी हो गई है। अब जो है मतलब कल से यहाँ क्या शुरू होने वाला है?
यहाँ ये शुरू होने वाला है, वोटिंग कार्ड फॉर्म भराएगा और यहाँ पे जो छोटे छोटे अपने महिलाओं की मीटिंग रहेगी वो लिया जाएगा। किसी की दुख तकलीफ है वो यहाँ पर बैठ के उनका हल किया जाएगा। और क्या
तो ये ये जो ऑफिस है खास करके जो है शिवसेना के लिए ही होगा कि अन्य लोगों के लिए वो होगा, क्योंकि कोई भी और भी आ सकता है यहाँ पर, तो मतलब उनके लिए है।
नहीं नहीं, ये अन्य लोग को लिए है, हमारे आ, कोई ये नहीं है। सब सब कार्यकर्ता जितने महिलाएं हैं हमारे सबके लिए या।
महिलाओं के लिए, सभी के लिए। हम सब समाज सेवा का काम करते हैं तो समाज सेवा की तरह ही हम लोग सब महिलाओं को सपोर्ट करेंगे।
तो देखिए किस तरह से जो है ये दोनों महिलाएं जो है काफ़ी खुश नजर आ रही हैं और इनका जब ऑफिस टूटा था तो ये काफ़ी दुखी थी और कई ऐसे राजनेताओं के पास जो है इनकी जो पार्टी के जो नेता हैं उनके पास कई बार गुहार लगाई, कई बार जो है उन्होंने लेटर अर्जी सब कुछ किया। उसके बाद जो है खासदार साहब जो है इन इन लोगों से संपर्क करके इस कार्यालय जो टूटा हुआ बिखरा हुआ कार्यालय था उसे वापस बना दिया और आज जो है ये लोग काफ़ी खुश नजर आ रहे हैं। और इसी के साथ समाज राजनीति से जुड़ी हुई खबरों को देखने के लिए देखते रहे prahar times.